माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में conditional formatting से होने वाले बहुत सारे मैजिक की वीडियोस मैंने अपलोड किए हैं चैनल पे ऑलरेडी दोस्तों। उम्मीद करता हूं आपने देखे होंगे और नहीं देखे होंगे तो डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक है, आप देख लेना। Conditional formatting Amazing वे से कैसे प्रेजेंट करते हैं उन वीडियोस में है, लेकिन आज के वीडियो में भी कुछ conditional formatting से रिलेटेड ही है। जी हाँ दोस्तों, conditional formatting से हम अल्टरनेटिव रोज कैसे हाईलाइट करेंगे या फिर अल्टरनेटिव कॉलम्स कैसे हाईलाइट करेंगे वो भी हम आज के वीडियो में देखने वाले। साथ ही हम देखेंगे कि दो रो छोड़ने के बाद तीसरा रो, यानी कि हर दो रो छोड़ने के बाद तीसरा रो कैसे हाईलाइट करेंगे, ये आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं। तो conditional formatting का ये Amazing वीडियो आप पूरा देखेंगे उम्मीद करता हूं। तो चलिए, मैं सतीश Learn More चैनल में आप सबका स्वागत करता हूं। Let's roll the intro. लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताऊं कि अगर आप सीखना चाहते हैं कंप्यूटर टिप्स एंड ट्रिक्स और एक्सेल में बनना चाहते हैं स्मार्ट, एक्सेल की टिप्स एंड ट्रिक्स भी सीखना चाहते हैं, तो आपको करना होगा मेरा चैनल सब्सक्राइब और सब्सक्राइब के बाजू में जो बेल आइकॉन दिया है उस पर भी क्लिक करना होगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक। तो दोस्तों, conditional formatting की मदद से अल्टरनेटिव रोज और अल्टरनेटिव कॉलम कैसे हाईलाइट करना है, ये conditional formatting with formula Excel के अंदर कैसे अप्लाई करना है, इसके लिए मैं लेके चलता हूं आपको कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर।
तो चलिए, जैसे कि मैंने आपसे कहा कि मुझे हाईलाइट करना है एक रो छोड़ के एक रो, मतलब अल्टरनेटिव रोज हाईलाइट करने हैं, तो मुझे यहाँ पे दो नंबर रो छोड़ देना है इस डेटा में से और तीन नंबर रो हाईलाइट करना है, फिर उसके बाद पाँच नंबर रो हाईलाइट करना है। तो उसके लिए करना क्या है, सिंपल सा conditional formatting का फॉर्मूला यहाँ पे हम सीखने वाले हैं। तो उसके लिए मैंने डेटा लिया है ऑलरेडी और मैं यहाँ पे इतना डेटा सिलेक्ट कर लेता हूँ। इतना ही डेटा मुझे सिलेक्ट करना है क्योंकि मुझे इस तरह से हाईलाइट करना है। टाइटल तो मैं अलग सा फॉर्मेटिंग कर दूंगा यहाँ पे। तो फिलहाल करना क्या है, इतना डेटा सिलेक्ट करने के बाद conditional formatting ये ऑप्शन आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है दोस्तों। Conditional formatting के अंदर आप जाने के बाद यहाँ पे न्यू रूल ऑप्शंस नीचे आता है और न्यू रूल पे क्लिक करने के बाद आपको एक डायलॉग बॉक्स मिलने वाला है, जो कि ये डायलॉग बॉक्स आपको यहाँ पे क्लियरली दिखाई दे रहा है। और इसमें हम लोग use formula to determine which cells to format इसे हम सिलेक्ट करेंगे। तो मैंने कर लिया है सिलेक्ट और सिलेक्ट करने के बाद नीचे आपको फॉर्मूला लिखने के लिए कर्सर आ रहा है, तो उस बॉक्स में मैं यहाँ पे कर्सर रख रहा हूँ और फॉर्मूला कौन सा लिख रहा हूँ मैं इसे एक्सप्लेन करके बताऊंगा, लेकिन पहले फॉर्मूला लिख के देखिए रिजल्ट क्या आता है। तो मैं यहाँ पे फॉर्मूला लिख के मैं आपको बता देता हूँ। मॉड फॉर्मूला इस तरह से लिखेंगे हम। मॉड का ये फंक्शन एक्सेल के अंदर प्री डिफाइंड रहता है, शायद आपको पता रहेगा। इसमें हम लोग नंबर और डिविजर देते हैं। तो फिलहाल नंबर जो ले रहा हूँ मैं यहाँ पे रो फंक्शन का ले रहा हूँ, रो। तो जो रो नंबर रहेगा, ये रो फंक्शन क्या करता है, रो नंबर डिस्प्ले करेगा। और उसके बाद कॉमा, इसका डिविजर मैं ले रहा हूँ टू। अगर मैं इसको डिविजर करता हूँ तो इसका आंसर अगर यहाँ पे आता है one, it is equal to one, if it is equal to one, तो ये जो स्टेटमेंट मैंने लिखा है अगर ये ट्रू है, मतलब क्या आपको मैं समझाता हूँ। अगर मॉड फंक्शन से हम लोग रो नंबर का यहाँ पे डिविजर निकालेंगे टू के साथ तो वो वन आता है। तो आंसर अगर ये ट्रू है तो हम लोग उस सेल को कलर देंगे। तो चलिए मैं फॉर्मेट करके यहाँ पे कलर पहले एक अप्लाई करके दिखाता हूँ आता है कि नहीं आता है। अब आप देख सकते हैं यहाँ पे तीन नंबर को कलर आ रहा है, पाँच नंबर को, सात नंबर को, नाइन नंबर को और इलेवन नंबर को। ऐसा क्यों? क्योंकि मॉड फंक्शन क्या काम करता है मैं यहाँ पे आपको दिखाता हूँ। पहले रो फंक्शन क्या काम करता है ये देख लीजिए। रो फंक्शन अगर आप जो रो में देते हैं तो ये रो नंबर टू है तो वो रो नंबर बताएगा। तो हर एक रो का नंबर यहाँ पे बताएगा रो फ़ंक्शन। आपको दिखाई दे रहा है मैंने रो फ़ंक्शन यहाँ पे भी यूज़ किया, उसका रो नंबर बताएगा जिस रो में आप लिखोगे। क्लियर है ये? उसके बाद अगर ये रो फ़ंक्शन हम लोग मॉड के अंदर यूज़ करते हैं, मतलब यहाँ पे मॉड फ़ंक्शन हम लोग लेते हैं, ये रो फ़ंक्शन वाला ये जो सेल है वो लेते हैं, कॉमा डिविजर लेंगे। डिविजर मतलब टू से हम डिवाइड कर रहे हैं तो इसका आंसर क्या होगा? अगर टू को टू से हम डिवाइड करते तो टू कंप्लीटली डिवाइड हो जाता है दोस्तों, तो कंप्लीट डिवाइड होने के बाद इसका आंसर जीरो आने वाला है। लेकिन थ्री को डिवाइड करते तो वहाँ पे हमारा रिमाइंडर बचता है वन। तो वैसे ही यहाँ पे आप देख सकते हैं, मैं ड्रैग करता हूँ तो जहाँ जहाँ ऑड नंबर है, जैसे कि पाँच है ऑड नंबर्स, वहाँ पे वन आंसर आपको दिखाई दे रहा है। सात पे भी वन, क्योंकि ये ऑड नंबर्स को टू से कम्प्लीटली डिवाइड नहीं होता है, और जहाँ पे कम्प्लीटली डिवाइड होता है टू से, वहाँ पे आपको पता है रिमाइंडर बचता कितना है ज़ीरो। तो ये समझ में आएगा आपको। तो ऑड नंबर और इवन नंबर मॉड आपको बताता है वन और ज़ीरो, दिखाई दे रहा है ना आपको क्लियरली। तो वही फंक्शन मैंने यहाँ पे यूज़ किया है। मैं आपको conditional formatting में दोबारा दिखा देता हूँ। यहाँ पे इसे सिलेक्ट करके मैनेज रूल में चला जाता हूँ। मैनेज रूल के अंदर यहाँ पे मैं आपको एडिट रूल ऑप्शन दिखा रहा हूँ दोस्तों। एडिट रूल में आप देख सकते हैं मैंने फॉर्मूला क्या लिखा है। फॉर्मूला यहाँ पे मैं जूम कर रहा हूँ और आप देख सकते हैं is equal to mod row, row number बताएगा और उसका डिवीजर टू। तो यहाँ पे इज इक्वल टू वन, तो जब भी ऑड है तभी वो हाईलाइट होगा। अगर मैं यहाँ पे ज़ीरो करता हूँ तो होगा क्या मुझे बताओ। अगर ये ज़ीरो करता हूँ तो होगा उल्टा, जो यहाँ पे तीन नंबर का रो आपको हाईलाइट दिखाई दे रहा है सेल्स के अंदर, तो तीन नंबर की जगह यहाँ पे दो नंबर हाईलाइट होगा, फिर चार नंबर होगा। देखिए रिजल्ट तो देख लेते हैं ना, ओके करके देखते हैं, अप्लाई करके देखते हैं और ओके। तो अभी आपको समझ में आया होगा क्योंकि मैंने उसका आंसर ज़ीरो, जहाँ जहाँ ज़ीरो आता है मॉड के फंक्शन के साथ वो रो हाईलाइट होने वाला है। तो ये conditional formatting से किस तरह से हम लोग रो फंक्शन यूज़ करके ये हाईलाइट कर सकते हैं आपको समझ में आएगा। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि यहाँ पे दो रो छोड़ के, मतलब यहाँ पे दो तीन नंबर के रो छोड़ के चौथा रो हाईलाइट होना चाहिए, फिर से दो रो छोड़ के नेक्स्ट रो हाईलाइट होना चाहिए, तो आपको हर एक तीसरा रो हाईलाइट करना है जो कि ब्लैंक दो रो छोड़ के। तो आपको करना कैसे, conditional formatting में यही रूल में हम दोबारा जाएंगे। यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है मैनेज रूल्स ऑप्शंस, और मैनेज रूल्स के अंदर एडिट रूल करेंगे। एडिट रूल ऑप्शन दिखाई दे रहा है, एडिट रूल पे क्लिक कीजिए और जैसे आप क्लिक करोगे यहाँ पे पहले वाला फॉर्मूला आ जाता है। तो इसमें क्या चेंजेस करना है मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे दो की जगह आपको करना है तीन दोस्तों, और तीन के बाद यहाँ पे वन ही रख देना है लास्ट में, जो आपको दिखाई दे रहा है वन ही यहाँ पे रखेंगे हम, और ओके करेंगे और यहाँ पे अप्लाई करेंगे और ओके करेंगे। अब आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे दो रो छोड़ने के बाद ये तीसरा रो हाईलाइट हो चुका है, दो रो छोड़ने के बाद ये तीसरा रो हाईलाइट हो चुका है। तो conditional formatting से रोज किस तरह से हाईलाइट करते हैं उम्मीद करता हूँ आपको ये समझा होगा। लेकिन आप कॉलम भी तो हाईलाइट कर सकते हैं। तो चलिए इसी फॉर्मूला को हम कॉलम में कन्वर्ट कर देते हैं। तो दोबारा हम यहाँ पे मैनेज रूल्स में चले जाएंगे। मैनेज रूल्स तो आपको पता है, सिलेक्ट करेंगे और दोबारा एडिट रूल ऑप्शंस पे क्लिक करके हम यहाँ पे बस रोज़ की जगह भी कॉलम लिख देंगे। आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे मैंने रो लिखा है, अब मैं यहाँ पे कॉलम लिखूंगा। चलिए मैं कॉलम लिख देता हूँ, कॉलम, और कॉलम में मुझे यहाँ पे हर दूसरा कॉलम हाईलाइट करना है, मतलब अल्टरनेटिव कॉलम हाईलाइट करना है, तो टू लिखूंगा, ओके करूंगा, अप्लाई करूंगा और ओके करूंगा। आपको रिजल्ट दिखाई दे रहा है, पहला कॉलम हाईलाइट हो रहा है, तीसरा हो रहा है और पांचवा हो रहा है, क्योंकि ऑड नंबर के हिसाब से यहाँ पे हाईलाइट हो रहा है। अभी फिलहाल मैंने ऑड नंबर के लिए क्राइटेरिया दिया है। तो इस तरह से आप रोज और कॉलम अल्टरनेटिवली हाईलाइट कर सकते हैं और कैसे करना है conditional formatting से ये मैंने आपको बता दिया है दोस्तों।
तो दोस्तों कैसा लगा आज का वीडियो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, कमेंट टाइप कर दो, जल्दी से कमेंट टाइप कर दो और कैसा लगा आपको ये वीडियो मुझे जरूर बता दो, क्योंकि आपकी कमेंट पढ़ने के लिए मैं काफी इंटरेस्टेड हूँ। साथ ही में अगर वीडियो अच्छा लगा तो आप एक करेंगे लाइक बटन पे क्लिक दोस्तों, <laughs> लाइक बटन पे क्लिक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। मैं मिलूंगा कुछ और इंटरेस्टिंग वीडियो के अंदर दोस्तों, लेकिन चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए भैया और बेल आइकन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो जब भी कभी मैं डालूंगा तो आपके मोबाइल पे मेरा वीडियो का नोटिफिकेशन आ जाएगा। साथ ही में मेरे चैनल पे और भी वीडियोस मैंने डाले हैं जो कि साइड में स्क्रीन में दिखाई दे रहे हैं आपको, वो भी आप देखेंगे उम्मीद करता हूं। चलिए मिलूंगा कुछ और इंटरेस्टिंग वीडियो के अंदर, तब तक के लिए एक ही कहूंगा, सीखते रहो सिखाते रहो। Bye bye.